वेल्कम बैक तो दे चैनल लव यू जिन्दगी विद प्रियांका नए दिन की सुरुआत इन खुबसूरत पौधों के साथ आज मैंने इन पौधों की कटिंग लगाई थे क्योंकि स्प्रिंग सीजन है तो कोई भी कटिंग बहुत ही इसली चल जाती है तो चली आगे का व्ल के और भी ज्यादा खुबसूरत वाले ग्रीन ग्रीन एकदम ब्राइट ग्रीन हो जाता है और मेरी बालकनी में जो धूप आती है बस यहीं तक यह दो टाइल्स तक ही आती है यह जो देख रहे हो नहीं यह चार टाइल्स दो टाइल्स नहीं है यह चार टाइल्स तक ही आती है यहां तक और यह पूरे रेलिंग पर है तो फिर मैं क्या करती हूं कि यह हैंगिंग प्लांटर्स उपर में लगाती हूं flowering plant के लिए क्योंकि इनको जादा धूप की जरूरत होती है तो और जो मेरे रोज है देखो तो कितने प्यारे हैं न वाइट वाले बिल्कुल बंच आया हुआ है और यह सूख गया है तो इसको निकाल देती हूँ और यहां पे धूप आती है तो जगह की प्रॉब्लम है इस पेस कम है तो में रेलिंग प्लांटर्स इस तरह से जो लोहे वाले होते हैं यह जो देख रहे हो तो इस तरह से लगाती हूँ तो गुलाब को धूप आती है यहां पे गुलाब रख देती हूँ इसी में पॉट करक यह बहुत ही अच्छा है यह इस तरह का है यह एमजोन पर आपको मिल जाएगा अगर ऐसी प्रॉब्लम आप पेस करते हो कि धूप कम आती आपके बालकनी में सिर्फ रेलिंग तक ही रह जाती और इसके नीचे थोड़ा तो आप पे इस तरह का हैंगिंग प्लांटर आप अप टरह का हैं दिखाती हूं यह दूसरा है यह जो कॉमन वेराइटी जो आती ना सबके पास होती है वह वाला है एक दूसरी वेराइटी इसमें तुरथी लेकर आई हूं 15 दिन हो रहा और इसका पैटर्ण ठोरा आलग है इसमें पर्पल सेट जो है वह जादा है और उस वाले क इसको दिखाती हूँ आपको differences पता चलेगा यह दूसरी वाली variety तो इसमें ना ग्रेइस या बोलो तो green सेड होता है न यह जदा है और इसके पीछे परपल है यह यह इसके पीछे परपल होता है और ये ग्रेई स्पार्ट टाइप का होता है पता ही होगा आप लोगों को कि इस तरह से ग्रेई और ग्रीन टाइप का पार्ट होता है ग्रीन बोले हलका लाइट बिल्कुल जो होता है पत्तो का रंग होई और ये बिल्कुल परपल इसके पीछे भी परपल और बहुत ही खुबसूरत और कटिंग से लग जाता है यह प्लांट तो आज मैं आपको बता रहे में बताऊंगी कि कटिंग से लगने वाले कौन-कौन से प्लांट है चलिए देखते हैं कि फिर कटिंग से कौन-कौन से प्लांट है एक तो यह वैंडरिंग जू है कहीं से भी इस तरह से तोड़ लो और इसको लगा दो मैं लगा भी देती हूं इसको इसको मैं यह फ्लावरिंग भी कर रहा था अभी कुछ टाइम पहले तक यह स्प्रिंग सीज तो अच्छे से कट जाता है तो यह इस तरह से देखो कट गया इसका नौड एरिया यह है मैं इसको अच्छे से कट कर लूँगे आखेंची से और इसको मैं लगा दूँगी स्वाइल में और यह बहुत ही अच्छा सा लटकने वाला जो बोले ना हैंगिंग प्लांटर के ल नहीं यह मैं लगांगे क्टिंग में लगाने वाले प्लांट में उपर के प्लीफ यहां से आप यहां तक भी निकाल सकते हो इस तरह से तो मैंने स्रफ यह पत्ता निकाले क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता है बहुत जल्दी इसकी रूटिंग स्टार्ट हो जाती है और यहां से काट लेती हूं जो एक्स्ट्रा पार्ट है नहीं तो वही सर जाएगा मिट्टी में जाके यह नौड एरिया को छोड़ दिया है मैंने यहां से भी रूट इसके निकल आएंगे तो चलो इसको लगा लेती है तो मैंने आपकी इसकी दूसरी वराइटी भी दिखाई थी वह सबके घर में रहता ही है तो यह दूसरी वाली वराइटी है तो यह इस तरह से है उस वाली वराइटी में यह जो डार्क सेड था न वो यह कम था यह परपल का डार्क सेड और यह ग्रे वाला जो है ना ग्रीनिस ग्रे जो है तो वो कम था तो यह दूसरा वाला ट्रश केंटी या वैंटरिंग जू है यह एक और था मेरे पास पर अनफर्चुनेटली वो डेट हो गया वो उसमें वाइट और परपल का कॉंबिनेशन वाला था तो मैंने सुचा कि इसकी कटिंग निकाली है तो इसकी में लगा दूँगी मैं और इसको जो है इस वाले पॉट में सिफ्ट कर दूँगी तो यह काफी छोटा हो गया और यह बूशी भी हो गया इसको मैं 15 दिन पहले नर्सरी से लेके आई थी तो यह पैल गया और ब्लूम भी दे रहा थे हैं यहां पीसके छोटे-छोटे परप यह यूज किया है और थोड़ा कंपोस्ट मिलाया है अब करते हैं इसकी पॉटे और इस वाले को छोटे वाले में डाल दूँगी पहले मिठी को लट लेती है क्योंगी उसमें पहले एक ब्लांट लगावा था और उसको मैंने निकाल दिया वो डैडर हो गया कि भी चेक कर लिया है मैंने कि हाँ जब भी कोई रिपोर्टिंग करें और पुरानी मिटी का यूज करें तो चेकिंग कर लें कि उसमें वह मिटी सही है या नहीं है अगर मिटी में फंगस फंगस लगा हो तो पंजी साइड डाल दे और इसमें क्या एक अच्छी चीज मुझे छो दिखें आफ ये अर्थ warm है दिखा है अपको यह रत वो में इसमें तो इसको मैं साइड में यह चाह नीच की और यह चैसा hmm ६लोड नहीं की क्या तो बीजिये वह ट और इसमें अर्थवम भी था और इसमें पहले से अल्रेडी कंपोस्ट और गार्डन स्वाइल मिलाया हुआ है पहले इस पॉट में कोई दूसरा प्लांट था तो फिर वो डेड हो गया था तो फिर मैंने उसकी स्वाइल यूज में ले लिए तो मिट्टी को आप पेके नहीं तो वो पूरानी मिट्टी को ही हवा धूप लगा करके उसके फ्रेश कर ले और उसे यूज में ले आए क्योंकि मिट्टी की एक लेयर बनने में काफी टाइम लग जाता है तो इसमें मैं मिलाओंगी थोड़ा सा पर्लाइट इसको वेल ड्रेंड करने के लिए थी कि इसमें कोको पीड था कि मैंने इसमें पर्लाइट मिला यह है यह न पौद्धों पेज़व को कपी अच्छा इस पेस देगा और उसकी रूट को ना खवाल लगती रहेंगी इसमें थोड़ा पर्लाइट मिला लिया मैंने और इसको विलावनींगी तो यह फर्टिलाइजर नहीं हो यह एक और मुझे अर्थवाम दीख रहा है यह न पौधों को पौधे की जर्कों आप सेंड भी मिला सकते हो पौधे की जर्कों हवा लगाता है जैसे एक स्पेस देखता है उस तरह का यह हो जाता है तो इसमें मैंने पर्लेट मिन मिक्स कर लिया है अब इसको अराम से मैं निकाल लूँगी इस वाले प्लांट को इसमें से और इसमें न काफी कोको पीट में ही लगाया हुआ है काफी जर्ना पकड़ चुका है इसका और यह देखो इसकी रूट बाउंडिंग काफी खुबसूरत है ना इतना सुन्दर लग रही है इस तरह से इसको यहां रख लेती हूँ और इसकी थोड़ी थोड़ी कोको पीट इस तरह से निकाल दूँगी जाड़के इसको रूट बाउंडिंग अच्छी तरह से किया हुआ इसमें यहां से निकालेंगी कोको पीट इसमा कोको पीट दननेगी क्या जरूर थी अब यह मिट्टी से मैं फिल कर लूँगी इस तरह से और यह जो है यह ना निकल नहीं रहा है अगर मैं इसको निकालूँगी ना तो यह तूट जाएगा तो फिर इसको एज़िपिस में लगा दोंगी और इसको फिल कर लोंगी और इसमें जो अर्थवाम थे निकले वे यहां यह सारे यह अर्थवाम है तो इसमें भी दाल दूने विचारों का यही बसे रहा था एक्स्ट्रा कोको पीट नहीं डालोंग और जब भी रिपोर्टिंग करें ना तो फिर वह प्लांट को ना पॉट के विल्कुल सेंटर में लगाने की कोशिस करें एक साइड में अगर किनारे में लगा देंगे तो वह साइड से जुक जाएगा मतलब एक साइड में ही वह इस तरह से बैंड होता रहेगा और उसको फिल करता रहेगा किनारे किनारे जो भी बढ़ने वाले पॉद है ना अगर बीच में लगाएंगे तो वह चारों तरफ पहलेगा हमें इसकी रिपोर्टिंग कर दिये है अब इसमें यह अच्छे से पहले से अच्छा दिख रहा है कि अर्थवां के भी फैमिली मेंबर सी पूरे हो गया है चले तो यह हो गया मेरा यह कितना प्यारा लगा रहा नहीं है तो अब जो इसकी कटिंग लगनी है वह भी लगा लेती हूं हमस यह अच्छा वाइ रख देती हूं और इसी की कटिंग मैं इस ही में लगा लूंगी यह जो बच्छा हुआ जो अउसॉयल मिक्स्ट्ट्र है ना मैंने। मिला दिया है है इसमें भर लिया मैंने थोड़ा और इसको जो नौड एडिया से दिखाया था इसको इसमें लगा दूगी इस तरह से हो गया ये मेरा एक और प्लांट रेडी हो गया बहुत ही आराम से प्यार हो गया इसको किसी को गिप्ट दे सकते हो आप किसी फ्रेंड को गिप्ट दे सकते यह घर में इंडोर रख सकते हो आप जहां पे यहां प्राइट लाइट आती हो वह हाराम से चला जाए掉 यह पधा बहुत ही कम पानी चाहिए इसको कुछ अ लगने वाले पौदे को पहुती कम पानी चाहिए होता है और इसमें फोड़ा पानी दे दूंगे मैं दोनों जब भी रिपोर्टिंग करें पानी देना ना बोले पौदे को एक बार तो अच्छे से पानी पी लागी दे थोड़ा ही पानी दूंगी क्योंकि इसको कटिंग से मैंने लगाया है तो यह भी हो गया रेडी और यह भी हो गया कि कि दूसरे इसको कट़िंग से लगाने वाली प्लांट हूं यह यह से बौधिने म्लांटिया है यह प्लांट यह भी अराम से लग जाता है तो देखती हूं इसको cutting लगाती हूँ मैं इसका और दिखाती हूँ आप लोगों कि इसकी cutting कहां से लेनी है और कैसे लेनी है और कैसे लगाना है और और स्वाइल मिक्स्चर तो वही रहेगा थोड़ा कोकोपिट गार्डेंस वाइल कंपोस्ट आप कोकोपिट ना डाले तो भी चलेगा क्योंकि आल्रेडी मैंने यह कटिंग लगाई हुई है तो आप देख रहे हो कि यह कटिंग लगी हुई है फ्रिटूनिया की और एक छोट इसी में लगा दूंगी इसकी कटिंग है कि काफी बूशी है और एक महीने पहले मैं इसे लेकर आई थी नर्सरी से और काफी फैल गया है और इसकी केर यह करनी है इसकी के बारे में बताओं तो इसको सेमी सेडो एरिया में रखना जहां पर प्राइट लाइट आती है बहु होगी है इसको वहां पर रखना और बहोत ही अच्छा सपाइग सब्सक्राइब कराती है किहाँ है शिर्ण करें के इसकी कैंड लोंगी यहां से इसको मैं joismanic germ आपको प्रॉपर दिखा देती हूँ कि इसका स्वाइल मिक्षर कैसा होने शही है मैं इस पॉट को खाली करूँगी और इसको भी निकालूँगी और इसी में फिर दूसरी कटिंग लगाऊंगी पहले मैं इस पॉट की सारी मिट्टी निकाल लेती हूँ कि मुझे यह स्वाइल ठीक नहीं लग रहा है और इसका रूट भी दिखा देती हूँ कि यह देखो इसके रूट से नजर आ रहे होंगे आपको यह 15 दिन का 15 देस पहले का है अब दिखा यह के लिए तो 15 दिन पहले मैंने इस फिटूनिया के प्लांट को कटिंग के थू लगाया था मैं इसकी पहले स्वाइल चेंज कर लूँगी कि मुझे यह स्वाइल सही नहीं लग रहा है तो सेम तरह की जैसे इसकी मैंने पॉटिंग मिक्स बनाई थी सेम उसी तरह की मैं बनाने वाली क्योंकि यह भी कटिंग के थू ही मैं लगाऊंगी तो वही इसके लिए मैंने एक लिया है एक मुठी के गरीब करलाइट और इसमें अल्रेड़ी कंपोस्ट और गार्डेन स्वाइल मिक्स है तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और इसकी जो मित्ती बची हुई थी वो भी मैं राल गूंगी इसमें कीरा भी निकला ओ मैं गॉट क्या है यह मोटी से और यह पाथ नहीं रहते हैं और जब भी और जब भी कटिंग से प्लांट आप लगाए ना तो चोटा सा ही पॉर्ट लें इस तरह से नर्सरी पॉर्ट आता है इसमें बहुत आरे होल होते तो इस तरह से यह इन्यूचैन पर भी मिल जाएंगे आपको इसमें जो मिट्टी लगी हुई थी ना वह चिकनी मिट्टी लगी और इसके द्रैनेज को थोड़ा कवर कर दूंगी यह तो सारा जो भी मैं फर्टिलाइजर डालूंगी या पानी डालूंगी पूरा ही निकल जाएगा इसको थोड़ा मैं इसको कवर कर देती हूं कुछ को छोर दूंगी और कुछ को कवर कर दूंगी इस तरह से टिल कर दूंगी प्रोसेस कोई डिफरेंट नहीं है और यह जो है कटिंग इसको भी लगा दूंगी जो पहले वाली है अब मैं इसकी दिखाते हूँगी इसकी कटिंग कहा से लेनी है मुझे यहां पे एक हेल्दी सा रूट निकलावा मिल गया है वो ब्रांच वो स्टेम तो उसको मैं काट लूंगी यह नौड एरिया से खुद बखुद रूटिंग स्टार्ट कर देता है यह देखको छोटता सा है रूट आपको दिखरा होगा तो यह मैंने एक ले लिया है मैं एक ही लूंगी मुझे इसे काटना नहीं अच्छा लग रहा है यह जो है इसको भी नहीं इस नहां पर लगा लेता है अच्छे से लग जागा है और इसको भी फिल करते हूं भी स्वाइल से अब यह दोना साथ साथ बढ़ेंगे एक दो दिन तक तो यह थोड़ा सा डल मुझाया वसा रहेगा क्योंकि यह बहुत सेंसेटीव होता है चलता तो लंबे टाइंट तक प्लांट है लेकिन थोड़ा सेंसेटीव होता है थोड़ी सिपानी की कमी हो जाती है तो बड़ावला पौधा आभी जोड़ा जाता है तो इसको पानी बराबर यह देना पढ़ता है मैं इसे कभी अंदर लाती हूं कभी बाहर लाती हूं तो इस तरह मैनेज कर लेते हूं और इसमें दे लेंगे थोरा पानी हो रही दिया है ताकि इसकी रूट जो निपले वें वो गले न तो मेरा ये भी हो गया खुब सूरत सा प्लांट रही अब फोकस करा कैमरे ने कि क्यूंज महिने में एक बार कम से गम महीने में तो लही लिजा है अब लिक्विड फर्टिलाइजर अल्रेडी मैंने बताया हुआ अपनी चैनल पे किस तरह से बनाना है तो भूद्रा से ड्रेनेज होना बहुत ज़रूरी होता है तो इस पोधे को बिल्कुल ही थारा हुआा तो बिल्कुल ही ने पसंद नहीं तो पता है इसमें फंगस लगना उपर मिली बउक से लगने बहुत सारी प्लांट है तो यह Colleus Red वाला है तो यह भी बहुती One Leaf curation हो जाता है इससे तो मैं इसका One Leaf парagaychen करूँगी यहां से कहली वाला Leaf मैंने तोड़ लिया है One Leaf से ही यह PEOfficate हो जाएगा और इसको और कहीं नहीं इसके ही इस वाइल में मैं लगाने वाली है इसमें एक होल कर दूँगी सर्फ इंगर से करूँगी कुछ यह तूल्स यह इंस्टूमेंट नहीं यूज करूँगी और यह जो लीफ है ना इसको इसमें दवा दो इसमें रूटिंग हो जाएगी स्टार्ट कुछी दिनों में और जब होती है ना तो मैंने इसको यहां पर लगा दिया है यह रही वो लीफ जो यहां से मैंने कटिंग की थी उपर से और यहां पर लगा दिया है तो मेरे हो जाएंगे एक दो तीन प्लांट तो हो गए मनी प्लांट ले लो उसकी भी कटिंग हो सकती है और लग सकता है बड़ी अराम से और इस सभी के लिए मैंने स्वाइल मिक्स्चर वही दिया है गार्डन स्वाइल कॉम्पोस्ट बराबर बराबर लिया है मैंने 50-50% पर लाइक मैंने थोरा अंदाजे से लिया है वो एक अंदाजा हो जाता है टाइम टाइम पर जब आप कोई भी काम लगातार और कॉंटिनिसली करते हो न तो आप उसमें न एक्सपर्ट बजाते हो तो इस तरह मुझे वह अंदाजा हो गया है और ना पना नी जोकना नी कर लेना तो कि मिलते हैं अच्छे अच्छे प्लांट के साथ और बिल्कुछ फुल पॉजिटिव एनर्जी के साथ